हेलो दोस्तों, welcome to StudyTimeZone. दोस्तों मैं आज आपके लिए Daily Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। आज के क्वेश्चंस 1 मई 2020 के हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने के पहले StudyTimeZone चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस की आपको लगातार अपडेट मिलती रहे। चलिए आज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने महाराष्ट्र को ऊर्जा क्षेत्रों क्षेत्र में सहयोग करने के लिए कितने मिलियन डॉलर लोन देने की मंजूरी दी है? Option A 350 million dollar, option B 346 million dollar, option C 375 million dollar या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 346 मिलियन डॉलर। आपको बताना है यहाँ पे कि एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है। इसके प्रेसिडेंट हैं मास्टर सुगु असाकवा। मेंबर कंट्रीज़ हैं 68 मेंबर कंट्रीज़ हैं और ये फाउंड हुआ था 19 दिसंबर 1966 में। आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। क्वेश्चन टू है, हाल ही में विजिलेंस कमिश्नर के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? विजिलेंस कमिश्नर के पद पर option A Suresh N Patel, option B Sanjay Kothari, option C K V Chaudhary या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा option A Suresh N Patel. आपको बताना है कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थ्री है, public enterprises selection board PESB का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Option A Kapil Dev Tripathi, option B Rajiv Kumar, option C M K Gupta या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी राजीव कुमार। ये देखिए PESB के जो चेयरमैन है वो राजीव कुमार को नियुक्त किया गया है। राजीव कुमार जी जो है वो पहले फाइनेंस सेक्रेटरी थे और करंट में अभी फाइनेंस सेक्रेटरी ऑफ इंडिया कौन है? अजय भूषण पांडे। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर है, मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने भारत की जीडीपी ग्रोथ का अनुमान 2.5% से घटाकर कितना किया है? Option A 0.5%, option B 1%, option C 0.2% या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी 0.2%। आपको बताना है यहाँ पे मूडीज़ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। मूडीज़ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट में। President and CEO of Moody's कौन है? वो है रेमंड डब्ल्यू मैकडैनियल। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, केंद्र सरकार ने किसे रा, रा, संयुक्त राष्ट्र में भारत का अगला राजदूत अथवा स्थायी प्रतिनिधित्व नियुक्त करने की घोषणा की है? Option A Hardeep Singh Puri, option B Syed Akbaruddin, option C T S Tirumurti या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा टी एस त्रिमूर्ति।
टी एस त्रिमूर्ति जो हैं वो 1985 बैच के एक आईएफएस अधिकारी हैं जो वर्तमान में विदेश मंत्रालय के सचिव पद पर कार्यरत हैं। इनको यूएन का नेक्स्ट इंडियन एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। आपको यहाँ पे बताना है कि यूनाइटेड नेशन का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? न्यूयॉर्क, अमेरिका में। और secretary general of United Nation का कौन है? एंटोनियो गुटेरेस। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, आयुष्मान भारत दिवस कब मनाया जाता है? Option A 25 April, option B 28 April, option C 30 April या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी 30 April. आयुष्मान भारत योजना को पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा 2018 में गरीबों के प्रति 5 लाख रुपए प्रति परिवार के हेल्थ कवर के कवर के साथ विभिन्न लाभ प्रदान करने के लिए शुरू किया गया था। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के रूप में भी इसे जाना जाता है। 2018 के बाद से ही आयुष्मान भारत योजना को जब लॉन्च किया गया था उसके साथ ही आयुष्मान भारत दिवस को मनाने का निर्णय किया गया था। Ministry of state independent charges, ministry of AYUSH के आपको बताना है कि कौन है स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री आयुष के कौन है? श्रीपद योसो नायक। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में किस सरकार ने इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने के लिए जीवन अमृत योजना की शुरुआत की है? Option A Bihar, option B Madhya Pradesh, option C Uttar Pradesh, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। जीवन अमृत योजना के तहत मध्य प्रदेश सरकार ने लघु वनोपज संघ के सहयोग के सहयोग से राज्य के आयुष विभाग द्वारा तैयार किए गए एक विशेष त्रिकुट चूर्ण के पैकेट को कोरोना संक्रमण वाले क्षेत्रों में नागरिकों को निःशुल्क वितरित करेगी। साथ ही राज्य के एक करोड़ लोगों को 50 ग्राम के इन पैकेटों को वितरित करने का भी लक्ष्य रखा गया है। आपको बताना है कि बिहार के जो सीएम हैं वो कौन है? बिहार के सीएम हैं नीतीश कुमार और बिहार की कैपिटल है पटना। बिहार की कैपिटल है पटना। आपको बिहार के गवर्नर का नाम भी याद होना चाहिए। बिहार के गवर्नर का नाम है फागू चौहान। आगे बढ़ते हैं, यहाँ ऑप्शन सी भी देखिए, ऑप्शन सी में उत्तर प्रदेश दिया गया है। ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश का भी आपको कैपिटल, सीएम और गवर्नर भी पता होना चाहिए। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, सीएम जो है वो योगी आदित्यनाथ हैं और गवर्नर जो है वो है आनंदीबेन पटेल। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर एट है, पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड के अंतरिम एमडी एंड सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? Option A Neeraj Vyas, option B Sanjay Gupta, option C Vijay Sharma या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए नीरज व्यास। आपको यहाँ पे बताना है कि पीएनबी बैंक के जो चेयरमैन है वो कौन है? पीएनबी बैंक के चेयरमैन है सुनील मेहता, सीईओ कौन है? एस एस मल्लिकार्जुन राव। और जो पंजाब नेशनल बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में।
अभी हाल ही में रिसेंटली में ही पंजाब नेशनल बैंक के साथ दो बैंकों का मर्जर हुआ। वो कौन कौन थे, कौन कौन से हैं? पहला है ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स, दूसरा है यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद मर्जर के बाद पंजाब नेशनल बैंक की जो थी, जो टैगलाइन है वो हो गई है टुगेदर फॉर बेटर। दोनों बैंकों के मर्जर के बाद पंजाब नेशनल बैंक जो है वो second largest public sector bank बन गया है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर नाइन है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीतने वाले किस अभिनेता का हाल ही में निधन हुआ है? Option A Biju Khote, option B Rishi Kapoor, option C Irfan Khan या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी ऋषि कपूर। ये देखिए ऋषि कपूर। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में किसे भारत के अगले राजदूत के रूप में कतर में नियुक्त किया गया है? Option A Ashok Kumar Sinha, option B Deepak Mittal, option C Piyush Srivastava, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी दीपक मित्तल। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियोज़ की आपको लगातार अपडेट मिलती रहे।